नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आप देख सकते हैं एमपी स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट द्वारा ट्वीट किया गया है, हमारा घर हमारा विद्यालय के अंतर्गत शुरू हुआ खूब पढ़ो अभियान। मीन्स जो हमारा घर हमारा विद्यालय अभियान अभी चल रहा था, इस अभियान के अंतर्गत होता क्या है कि जो टीचर्स रहते हैं वो स्टूडेंट्स के घर पे जाकर पाँच पाँच स्टूडेंट्स का ग्रुप बनाकर उनको टीच करते हैं, क्योंकि अभी जो आपके स्कूल्स हैं वो कोरोना वायरस के कारण बंद पड़े हैं, इस वजह से इस अभियान को शुरू किया गया था। अब इस अभियान के अंतर्गत खूब पढ़ो अभियान को भी शामिल किया गया है। अब इसमें क्या होगा हम वो जान लेते हैं। सबसे पहली बात, ये अभियान शुरू हो चुका है और 24 सितंबर तक खूब पढ़ो अभियान चलेगा और बच्चों में विकसित की जाएगी रीडिंग हैबिट्स। अब इस अभियान का मकसद है वो बच्चों के अंदर रीडिंग स्किल्स को डेवलप करना है, क्योंकि जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स होते हैं उनकी हिंदी तो अच्छी होती है लेकिन इंग्लिश कमज़ोर होती है। इस वजह से इस खूब पढ़ो अभियान को चालू किया गया है और इसके अंतर्गत हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स के लिए रीडिंग स्किल्स डेवलप कराना होगा और विद्यार्थी अपनी पाठ्य पुस्तक से प्रतिदिन पढ़ेंगे कहानियाँ एवं कविता। अब जो स्टूडेंट्स के लिए एक अलग से बुक होगी इंग्लिश की, जिसमें स्टोरीज होंगी, कहानियाँ और पोयम होंगी, कविता कविता होगी और कहानियाँ, इनकी अलग से बुक रहेगी और इनकी रीडिंग स्किल्स डेवलप करवाई जाएंगी। डेली रीडिंग क्लासेस रहेगी 24 सितंबर तक। तो ये, ये था हमारा खूब पढ़ो अभियान। और आप देख सकते हैं यहाँ पे कक्षा एक से आठ तक के विद्यार्थियों के लिए जारी किया गया है टाइम टेबल। शिक्षकों द्वारा प्रतिदिन पाँच विद्यार्थियों से दूरभाषा पर संपर्क कर टाइम टेबल के अनुसार कराई जाती है पढ़ाई। अब जो मोबाइल से अभी ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं उसमें पाँच पाँच विद्यार्थियों स्टूडेंट्स का एक ग्रुप बनाया जाता है और उसमें एक टाइम टेबल बनाया गया है जो कि सरकार द्वारा बनाया गया है और उस टाइम टेबल को फॉलो किया जाता है। जो हमारे टीचर्स होते हैं वो स्टूडेंट्स को पूरा टाइम टेबल फॉलो कराते हैं और उनकी जो प्रॉब्लम्स डाउट वगैरह रहते हैं वो भी ऑनलाइन सॉल्व किया जाता है उनको।